भारत की जीत से पॉइंट्स टेबल में उलट पलट। अब ये चार टीम पहुँची सेमीफ़ाइनल में। भारत का इस दिन होगा सेमीफ़ाइनल मुकाबला। World Cup के राउंड रॉबिन में 12 नवंबर को आखिरी मुकाबला खेला गया। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले गए इस मुकाबले में टीम इंडिया ने बड़े ही शानदार तरीके से नीदरलैंड को हराकर जीत हासिल की। टीम इंडिया ने World Cup 2023 में खेले अपने सभी मुकाबले जीत लिए। इसके साथ ही टीम इंडिया अंक तालिका में पहले स्थान पर लीग स्टेज को समाप्त किया। टीम इंडिया ने पहली बार World Cup के इतिहास में लगातार जो मुकाबले जीते हैं, जो कि अपने आप में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड है। लीग स्टेज के खत्म होने के बाद अब कैसी है अंक तालिका, आइए जानते हैं। World Cup 2023 के आखिरी लीग मुकाबले में टीम इंडिया ने नीदरलैंड को 160 रनों से हराकर शानदार जीत दर्ज की। ये जीत के साथ ही टीम इंडिया ने World Cup में कोई भी मुकाबला न हारने का अपना रिकॉर्ड कायम रखा। इसके साथ ही टीम इंडिया ने लीग स्टेज में पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर खत्म किया। टीम इंडिया को पहले स्थान पर रहने का फ़ायदा यह हुआ है कि अब टीम इंडिया का सेमीफ़ाइनल मुकाबला चौथे स्थान पर रहने वाली न्यूजीलैंड के साथ होगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के मुकाबले थोड़ी आसान प्रतिद्वंदी है। हारने के बाद नीदरलैंड पॉइंट्स टेबल में दसवें नंबर पर ही रही। इसके साथ ही नीदरलैंड का चैंपियंस ट्रॉफी 2025 खेलने का सपना भी चकनाचूर हो गया। नीदरलैंड के खिलाफ जीत के बाद टीम इंडिया ने रोहित शर्मा की अगुवाई में World Cup 2023 में लगातार नौ मुकाबले जीत लिए, जो कि टीम इंडिया के लिए अब नया रिकॉर्ड है। इससे पहले टीम इंडिया ने साल 2015 में आठ लगातार मुकाबले जीते थे। अपने इस रिकॉर्ड को और बढ़ाते हुए टीम इंडिया सेमीफ़ाइनल और फाइनल मुकाबला जीतकर खिताब पर कब्जा करना चाहेगी।